कि शिर्मती प्रियंका वाडरा जी का हिमाचल आगमन हुआ हम उनका अभिनंदन करते हैं कि बड़ा चिंदा का विश्य यह है कि 2022 के चुनाव में शिर्मती प्रियंका जी आई थी और उन्होंने लगातार चुनाव के अंदर बार बार इस पाक को कहा कि हम हिमाचल प्रदेश की प्रदेख बहन को 18 साल से 60 साल की सभी बहनों को पंद्रा सो रुपय महिना देने की गारंटी करते हैं और यह लगभग 22,25 लाक बहने आज नौ महिने हो बहे हैं उस गारंटी की इंतजार कर रही है इन्होंने कहा था कि हम पहली कैबिनेट के अंदर ही बहनों को यह सम्मान देंगे यह तोफा देंगे आज लगभग 35,000 रुपया प्रती बहन का कर्ज और प्रियंका जी कॉंग्रेस पार्टी और कॉंग्रेस की सरकार पर चड़ गया है इन्होंने कहा था कि हम पांच लाख बेरोजगारों को सरकारी नौकरी देंगे रोजगार देंगे और पहली कैबिनेट में देंगे और पहली कैबिनेट में एक लाख बेरोजगारी उफकों को रोजगार देंगे आज चुनाव के बाद आपका आगमन हुआ है तो हिमाचल के बेरोजगार हिमाचल की बेहने इस बात की इंतजार में बैठे हैं कि आपका कोई उत्तर आएगा आपने चुनाव को प्रभावित करने के लिए असत्य बोला जूट बोला जो आज पूरा नहीं हुआ है और एक बार फिर पिछले कल हिमाचल के बागवानों के जख्मों पर नमक छड़कने का ताम किया आपने कहा इंपोर्ट ड्यूटी में 35 परसेंट की कमी आ गई आपकी प्रवक्ता ने दिल्ली में कहा कि इंपोर्ट ड्यूटी 15 परसेंट रह गई परन्तु यह हिमाचल का जन्मानस जो आपकी बात को सत्य मानता आया है आज फिर दुबारा आपने एक ऐसा असत्य बोल दिया जिसकी कोई नोटिफिकेशन नहीं है 35 परसेंट कब गटा मालूम नहीं वो 50 परसेंट से 15 परसेंट कब आया मालूम नहीं परन्तु पूरे हिमाचल के अंदर एक ऐसा वातावरण बना दिया गया केवल असत्य के आधार पर की जैसे मानों इंपोर्ट ड्यूटी गटकर 15 रह गई इसलिए हमारा कहना है कि जो भी कहें वो सत्य कहें सत्य से परे ना कहें